अब बेस्ट को बनाने जा रही है इस पैक को बनाने के लिए हम बेसर नहीं है मैंने बेसर यहाँ पे इत चमच लिया है यह देखिए अब हम इसमें हम इसमें हल्दी एड़ करें पर हल्दी चुटकी वर हल्दी लिया है कि ज्यादा हल्दी लेने से फेस यल्लो हो जाएगा अब इसमें हम निम्गु निम्गु का रस एड़ करेंगे देखिए मैंने हाथ निम्गु लिया उसका रस एड़ कर दिया अब हम इसमें टमाटर का रस एड़ करेंगे तो माटर करा सब उसे अच्छे से एड़ कर दिया हुआ है कि यो बनाने में हैं इसमें थह्याद सा गुलाभ जल भी एड़ करेंगे मैं तो मैंने थोड़ा से गूला जो ngumwe कर दिया है अच्छे से मिक्स कर दिया यह देखिया है तो यह तो इसे पलप्राए करएंगे average हैं हम इसे अच्छे से मासाज करते हु़े अपनी पूरे फेस पर अपले करें करें हुए हमीसे अच्छे से मासाज करना है लगबछ दो च्रें मिन तक मासाज करते हुई हिस से लडाना है ताकि ये फेस में अच्छी तरह एसे पेस के अंदर तक जाये तो जब ज्यादा सर करें। यह सूरी अथि कि अच्छे तरह सी फेस को धूया हो फेस पे कुछ भी नहीं है जब भी पेक लगा ए तो अच्छी तरह सी या तो फेस वस्या जो भी आप लया तुसे अच्छी तरह से फेस बस कर लिया हुआ ईसे बिस्मेट रखनी के बाद नहीं है दिए मेरा फेस अब अच्छी में ड्राइं हो गया है बढ़े से यूपारे बडे आते हैं इस स्कूं को कर लिया है देखे दहूने के बाद कितना अच्छा लग रहा है फेस कितना ग्लो कर रहा है यह दखिए इस पैक को कम से कम सबते में दोन बार लगा रहा है दोन से तीन बार लगा है अगर अगर आप हो सबके तो रेगूलर लगा है रेगूलर लगाने से आपको और अच्छा benefit मिलेगा तो वीडियो अच्छा लगी तो प्लीज लाइक किज़ेगा मेरे चनल को सब्सक्राइब किज़ेगा थैंक यू